नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अश्विनी कुमार और डिजिट हिंदी में आपका स्वागत है। आज हम Asus के लॉन्च इवेंट पर मौजूद हैं, जहां उसने अपने दो लैपटॉप्स को लॉन्च कर दिया है। दोनों लैपटॉप्स को AMD chipset पर लॉन्च किया गया है। Ryzen काफ़ी समय बाद हमें नज़र आया है Asus के लैपटॉप्स में, और आज हम इन दोनों लैपटॉप्स के बारे में बात करेंगे मिस्टर पार्थ से, जो कि Asus के प्रोडक्ट मैनेजर हैं। और सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में, बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो पार्थ जी, सबसे पहले मैं आपसे जो सवाल करूँगा, मेरा पहला सवाल होगा कि AMD ही क्यों?
ताकि अभी आप देख सकते हो कि Ryzen जो मार्केट में काफ़ी पॉपुलर हो रहा है, 2018 जनवरी से Ryzen launch हुआ एंड काफ़ी सारे अदर ब्रांड्स ने भी अडॉप्ट किया है और वो मार्केट में काफ़ी पॉपुलर है। तो from mainstream to top end में हमने इंट्रोड्यूस करवाया है Ryzen को।
तो Ryzen को लाने में इतना समय, जनवरी 2018 से जनवरी एंड में Ryzen laptops में दिखाई दे रहा है आपके, वो इतना समय क्यों लगा आखिर?
ऐसा नहीं है, हमने Q2 में भी हमने एक Ryzen machine launch किया था जो Ryzen 7 के साथ आता था, जो गेमिंग मशीन में हुआ था। It's called GL702ZC model, जो Ryzen 7 के साथ आता था and particular gaming high end gaming के लिए था। एंड जो अभी Ryzen की पॉपुलैरिटी एंड परफॉर्मेंस देखते हुए तो हमने वो मशीन एंट्री लेवल से भी स्टार्ट हुआ, तो अब R3, R5 and R7 तो ऑलरेडी था ही, तो एंट्री लेवल से हमने लॉन्च किया हुआ है।
सर, आज के दो मशीन्स जो कि हमारे सामने हैं, ज़रा आप इनके बारे में कुछ बताएंगे हमारे यूज़र्स को कि आखिर ये मशीन्स में दोनों में क्या फ़र्क है, कीमत के हिसाब से और स्पेसिफिकेशन के इस आधार पर क्या फ़र्क है, क्योंकि आप सही प्रकार से वो चीज़ें बता पाएंगे।
श्योर। आज दो मशीन जो लॉन्च हुआ है, पहला मशीन है Asus VivoBook X505, जो कि दो वेरिएंट में आता है, R3 and R5। दोनों का रैम है 4GB and 8GB से स्टार्ट रहता है। उसके अलावा उसमें इनबिल्ट AMD का ग्राफिक्स कार्ड रहता है, it's called Radeon Vega 8 graphics card. And जो दूसरा मशीन है वो है F570 model, जो कि R5 variant में आता है। एंड इसके अलावा साथ साथ इसमें Nvidia का 1050 ग्राफिक्स कार्ड भी लगा हुआ है, जो कि कोर गेमर के लिए रहता है। तो एक एंट्री लेवल नोटबुक एंड एक gaming series में नोटबुक लॉन्च किया हुआ है।
तो ग्राफिक कार्ड जिसकी आपने अभी बात करी, एनवीडिया का 1050 है, तो वो दोनों लैपटॉप्स में हमें मिलेगा या पर्टिकुलरली गेमिंग जिसकी कीमत मुझे थोड़ी ज़्यादा लगी, 50,000 52,990 रुपये उसकी कीमत है।
हाँ, जो Nvidia का 1050 ग्राफिक्स कार्ड है वो पर्टिकुलर इस मशीन में ही मिलेगा आपको। इसके साथ साथ आपको AMD का Radeon graphics card तो इनबिल्ट है ही, उसके अलावा Nvidia का ग्राफिक्स कार्ड है, इसलिए उसकी कीमत थोड़ी ज़्यादा आपको लग रही है। एंड अगर आप मार्केट से कंपेयर करते हो तो ये बहुत एग्रेसिव प्राइसिंग में हमने लॉन्च किया हुआ है।
अच्छा, अगर मैं बाज़ार की बात करूं तो बाज़ार में आजकल आपको 25,000 में और उसके ऊपर बहुत सारे लैपटॉप्स मिल जाएंगे जो कि इंटेल पावर्ड हैं।
करेक्ट, हाँ
तो अगर आप AMD पे आते हैं और AMD पर आने के बाद आप प्राइसिंग को थोड़ा हाई रखते हैं, तो आपको क्या लगता है कि आप क्या सर्वाइव कर पाएंगे बाज़ार में?
ज़रूर।
अगर आप परफॉर्मेंस की बात देखते हो तो अगेन AMD का परफॉर्मेंस तो अच्छा है ही, उसके साथ साथ हमने बहुत सारे फीचर्स भी दिए हुए हैं ताकि मार्केट में हम कम्पीट कर सके। अगर जैसे आप इस वाले लैपटॉप में देखोगे तो ये नैनो एज बेजल के साथ आता है, जो कि आपको screen to body ratio 81% screen to body ratio मिलता है एंड 7.7 mm स्लिम बेजल है। एंड उसके साथ साथ ये स्क्रीन प्लस इसकी ड्यूरेबिलिटी एंड ये जो आप वेट देखोगे तो thin and light weight machine में आता है।
तो अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें, उसकी बात करें, गेमिंग की बात करें, तो वो तो रिव्यू के बाद पता चलेगा।
ओके,
लेकिन अगर मैं मार्केट की बात करूं तो बाज़ार में AMD पर भी बहुत सारे लैपटॉप्स हैं जो कम कीमत में आपको मिल जाते हैं। तो आप कितना अलग पाएंगे अपने लैपटॉप्स को, कितना अलग देखते हैं उनसे, बाकी चीज़ों से? अगर मैं स्पेक्स के आधार पे बात करूं और फीचर्स के आधार पे बात करूं तो क्या ऐसा अग्रेसिव है आपके लैपटॉप्स में जो इसे दूसरों से अलग बनाता है?
हाँ, अगर आप स्पेक्स के बारे में बात करते हो तो जो R3 and R5 variant तो है ही, उसके साथ साथ हमने रैम के फ्रीक्वेंसी भी बढ़ाई हुई है, जो अभी 4 GB and as well as 8 GB variant में अवेलेबल रहता है। उसके साथ साथ AMD का रेडॉन ग्राफिक्स कार्ड जो 3 Radeon Vega Radeon 3 and Vega Radeon 5 दोनों वेरिएंट्स है, तो जो वो as compare to competitors तो वो हमको ज़्यादा पुश करता है।
अभी आपने बोला कि 4 GB RAM और 8 GB RAM पर दोनों लैपटॉप्स को लॉन्च किया गया है।
हाँ,
तो अगर मैं एक गेमिंग यूज़र के आधार पे देखूं, अगर मैं एक हार्डकोर गेमर हूं उसके आधार पे देखूं, तो 4 GB RAM मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि बहुत कम रह जाता है, क्योंकि आजकल हम फ़ोन्स को देख रहे हैं।
कम
OnePlus 6T को अगर मैं बात करूँ तो उसने 8 GB और 10 GB RAM पे अपने फ़ोन को लॉन्च किया है।
करेक्ट।
और अगर हम लैपटॉप की बात आ जाती है जहाँ पर हम बहुत सारी गेमिंग करते हैं, हैवी गेमिंग करते हैं, तो वहाँ पर 4 GB RAM कहीं ना कहीं आपको लगता नहीं है कि वो थोड़ा सा एक,
हाँ, तो इसीलिए हमने गेमिंग पर्सपेक्टिव से आप देखोगे तो इसलिए हमने ये दूसरा मॉडल जो लॉन्च किया है वो कॉल्स F570ZC model, जो एक 8 GB RAM के साथ तो आता ही है, उसके साथ साथ क्योंकि आप गेम खेलते हो तो आपको पता चलता होगा कि उसमें ग्राफिक्स कार्ड की ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहती है, तो उसमें एनवीडिया का 1050 ग्राफिक्स कार्ड तो है, साथ साथ AMD का रेडॉन वेगा ग्राफिक्स कार्ड भी अवेलेबल रहता है।
मतलब दो वेरिएंट्स में है, तो प्राइस में दो वेरिएंट्स में अंतर होगा कि सेम प्राइस रहेगा दोनों का?
नहीं, प्राइस में ज़रूर अंतर रहेगा। जो हम एंट्री लेवल नोटबुक है वो 30,990 में है एंड जो हाई एंड जो गेमिंग के लिए पर्सपेक्टिव के हिसाब से जो 52,990 के।
तो आने वाली अगर मैं फ्यूचर की बात करूं तो क्या हम Asus की ओर से AMD पर और भी लैपटॉप्स को देखेंगे या देखने वाले हैं?
ज़रूर आपको इन फ्यूचर AMD पे भी फोकस रहेगा हमारा एंड इन फ्यूचर जैसे मार्केट की डिमांड है उसके हिसाब से हम AMD पे मॉडल लॉन्च करेंगे।
तो कितने लैपटॉप्स मैं अगर मैं आपसे इनडायरेक्टली पूछूँ कि कितने लैपटॉप्स हो सकते हैं नियर फ्यूचर में, तो आप क्या आप बता पाएंगे हमें?
इन फ्यूचर वो डिपेंड करता है मार्केट की डिमांड के हिसाब से एंड मार्केट का एक्सेप्टेंस कितना है। तो जो अगर मार्केट का डिमांड एंड एक्सेप्टेंस अच्छा है तो डेफिनेटली हम AMD में ज़्यादा मॉडल लॉन्च करेंगे।
तो एक सवाल थोड़ा सा पेचीदा हो सकता है, लेकिन मुझे थोड़ा यहाँ पर सही लग रहा है वो पूछना। आपकी टारगेट ऑडियंस, मतलब Asus के AMD को लेकर के जब आपने R&D किया होगा, पूरा एक सेटअप बनाया होगा अपना कि हम, तो किस तरह की ऑडियंस को टारगेट करने के लिए आपने ये दोनों लैपटॉप्स को उतारा है?
जो अगर आप पहले मैं एंट्री लेवल के नोटबुक के लिए बात करता हूँ तो एंट्री लेवल नोटबुक जो है वो एक target audience which want like 30,000 के करीब नोटबुक खरीदना चाहते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, साथ साथ उसको फीचर्स भी चाहिए। तो आप एंट्री लेवल नोटबुक हमारा देखोगे तो जो 30,000 की रेंज में है, साथ में अलग अलग फीचर्स जो कि कस्टमर को ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं, तो उनके हिसाब से हमने ये लैपटॉप डिज़ाइन किया हुआ है। एंड अगर दूसरा लैपटॉप जो गेमिंग पर्सपेक्टिव से, जो हार्डकोर गेमर्स नहीं है लेकिन एनिमेशन या जो normal and day to day life as well as normal day to day life के साथ साथ उनको गेम भी खेलना है, तो उसके लिए ये मशीन अवेलेबल रहता है। जो 1050 ग्राफिक्स कार्ड्स है तो उसके आप गेम्स भी आसानी से खेल सकते हो, प्लस आपका एनिमेशन का काम या तो डे टू डे लाइफ का जो वर्क रहता है वो भी इजीली कर सकते हो।
तो इस पूरी लॉन्च को लेकर के, दोनों लैपटॉप्स को लेकर के आपकी मार्केट स्ट्रैटेजी किस तरह की रही है, या आप क्या सोच रहे हैं और आगे क्या करने वाले हैं, उसके बारे में आप ज़रा बताइए।
जैसे हम प्रेजेंटेशन में अभी बताया कि स्ट्रेटेजी ये है कि हमने ये मॉडल पेटीएम के साथ भी लॉन्च किया हुआ है, मतलब कि पेटीएम के पोर्टल पे आपको और भी डिस्काउंट एंड कैशबैक ऑफर है। तो ये स्ट्रेटेजी इस तरह से कि ऑफलाइन, मतलब O2O strategy, it's called O2O, मतलब ऑफलाइन टू ऑनलाइन। तो जो हमारे ऑफलाइन पार्टनर्स है तो वो डायरेक्टली पेटीएम पे ऑनलाइन सेल कर सकते हैं, तो to avoid any conflicts and अपना प्रोडक्ट्स को ज़्यादा रीच मिले, मतलब कि कोई अगर जो दिल्ली में बैठा हुआ कोई पार्टनर है उसको बेचना है तो वो इजीली ऑनलाइन रजिस्टर करके वो प्रोडक्ट अपना बेच सकता है। तो ताकि उनसे हमारा एक स्ट्रेटेजिक मूव ये है कि उससे हम ऑफलाइन चैनल्स को भी सपोर्ट करें,
तो ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों माध्यमों से आप ये लैपटॉप को ले सकते हैं बड़े आसानी से।
लॉन्च करें।
तो डिस्काउंट आपने बताया कि पेटीएम पे आपको आसानी से डिस्काउंट मिल जाएगा और बहुत सारी चीज़ें हैं।
हाँ
गेमिंग के लिए एक हैवी लैपटॉप बनाया है और नॉर्मल यूज़र्स के लिए तो दोनों लैपटॉप्स AMD पे हैं।
हाँ।
तो आप क्या, यहाँ पर मेरा सवाल होगा कि इंटेल को अगर मैं देखूँ, इंटेल पावर्ड कोई भी लैपटॉप को अगर देखूँ और AMD powered कोई लैपटॉप को देखूँ, तो आपको क्या लगता है स्पेक्स और फीचर्स के आधार पे, क्योंकि आप दोनों लॉन्च कर चुके हैं दोनों पर ही, तो आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ फ़र्क ज़रूर नज़र आता होगा, तो क्या हमें थोड़ा सा बता पाएंगे उसके बारे में?
जो R3 variant है वो इक्विवेलेंट टू इंटेल का i3 माना जाता है। तो अगर आप दोनों के कंपेयर करो तो AMD का R3 as well as R5 जो i5 के साथ, इंटेल का i5 जो प्रोसेसर उसके कंपेयर करो तो AMD का प्रोसेसर स्लाइटली हाई परफॉर्मेंस में एज़ कम्पेयर टू इंटेल देता है। एंड ग्राफिक्स कार्ड की बात करते हो तो AMD का रेडॉन वेगा जो ग्राफिक्स कार्ड है वो ज़्यादा पावरफुल है एज़ कम्पेयर टू इंटेल का इनबिल्ट जो UHD graphics card आते हैं उससे।
तो चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और हम चाहेंगे कि ये लैपटॉप बहुत सक्सेस करें और हम आप आगे आपसे बात कर पाएँ आने वाले लैपटॉप्स के साथ।
Thank you.
तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे शो में हमसे बात करने के लिए। तो दोस्तों ये थे मिस्टर पार्थ जो कि Asus के प्रोडक्ट मैनेजर थे और उन्होंने हमसे टेक्निकल तौर पर इन दोनों लैपटॉप्स के बारे में बात की। और आज हम इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। एक नई वीडियो के साथ, एक नए चेहरे के साथ, एक नए प्रोडक्ट्स के साथ फिर से हाजिर होंगे आपके सामने। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।
डिजिट हिंदी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।